हे दोस्तों, मैं हूं तौसीफ और आप देख रहे हैं billi4you। आज की वीडियो उन लोगों के लिए है जो वीडियो एडिटिंग सीखना चाहते हैं। ट्रस्ट मी, अगर आपने आज तक कोई भी वीडियो एडिटिंग नहीं की है तो ये वीडियो देखने के बाद जो है आप भी प्रोफेशनल लुकिंग वीडियो बना सकते हैं। और सबसे ख़ास बात यह है कि ये फुल वीडियो है, कंप्लीट कोर्स है। I know कि वीडियो थोड़ी सी लंबी हो गई है क्योंकि इसमें मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से एक्सप्लेन किया है। इस वीडियो के लिए बहुत सारे लोगों ने रिक्वेस्ट भी किया था। इस वीडियो में मैंने जो है Filmora का यूज़ किया है। Filmora काफ़ी पॉपुलर video editing software है और इसकी खास बात यह है कि इसके लिए जो है आपका सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन हाई होना ज़रूरी नहीं है। किसी भी कंप्यूटर लैपटॉप में जो है आप Filmora यूज़ कर सकते हैं और इसमें बहुत सारे फीचर्स हैं जिनका आप सिंपली जो है ड्रैग एंड ड्रॉप करके यूज़ कर सकते हैं। तो डाउनलोड कीजिए Filmora, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है। ओके गाइस, तो डिस्क्रिप्शन के लिंक को फॉलो करके आप इस वेबसाइट के ऊपर आ सकते हैं। यहाँ से आपको Filmora video editing software download करना है। विंडोज़ और मैक दोनों के लिए अवेलेबल है। मैंने इसे ऑलरेडी डाउनलोड और इंस्टॉल किया हुआ है। ये है Filmora। सबसे पहले यहाँ पे आपको जो है एस्पेक्ट रेशियो चूज करना होता है, सिक्सटीन बाई नाइन जो कि अभी सबसे ज़्यादा यूज़ होता है, फोर बाई थ्री स्टैंडर्ड जो कि नॉर्मली अब यूज़ नहीं होता है, वन बाई वन है। अगर आप Instagram के लिए वीडियो बनाना चाहते हैं तो आप जो है वन बाई वन चूज़ कर सकते हैं क्योंकि Instagram पे जो है स्क्वायर वीडियो ही सपोर्ट करता है। उसके साथ ही यहाँ पे नाइन बाई सिक्सटीन है। अगर आप पोर्ट्रेट अपने मोबाइल के साइज़ का जो है वीडियो बनाना चाहते हैं तो आप इस ऑप्शन को चूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे सिक्सटीन बाई नाइन चूज़ करूँगा। यहाँ पे हमारे पास कुछ मॉड है, easy mode, instant cutter, action cam tool, ये सारे मॉड जो है हमें फुल फीचर मॉड में मिल जाएगा। तो चलिए चलते हैं फुल फीचर मॉड में। ओके, तो ये है Filmora का इंटरफेस। काफ़ी सिंपल, काफ़ी लाइट वेट software है। बहुत ज़्यादा कुछ यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन फिर भी आप इससे अमेजिंग वीडियो एडिट कर सकते हैं। मैं आपको इंट्रोडक्शन दे दूं, ये है लाइब्रेरी, मीडिया लाइब्रेरी आप कह लें। जो भी फाइल हम इंपोर्ट करेंगे वो सारी की सारी चीज़ें जो है वो यहाँ पे शो करेंगी। उसके साथ ही Filmora की जो अपनी लाइब्रेरी है वो सारी चीज़ें भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगी, जैसे कि म्यूज़िक है, text effect, transition, filter, overlay, element, split screen है। तो ये सारी चीज़ें आपको इस एरिया में ही मिलेंगी। और ये है हमारा प्रीव्यू विंडो। जो भी चीज़ें हैं, जो भी हमारी मीडिया फाइल है, उसको अगर हमें प्रीव्यू करके देखना हो तो वो चीज़ें हम यहाँ पे इस विंडो में देखेंगे। यहाँ पे हमारे पास जो है कुछ कंट्रोल भी है, जैसे कि फ्रेम रेट के अकॉर्डिंग अगर हमें जो है आगे बढ़ाना हो या फिर प्ले पॉज करना हो। उसके साथ ही अगर हमें रिकॉर्डिंग करनी हो तो हम यहाँ से कर सकते हैं। स्क्रीन कैप्चर करना हो, ये जो स्क्रीन है जो भी हम एडिट कर रहे हैं उसके स्क्रीन को अगर हमें कैप्चर करना हो, मतलब उसको स्नैपशॉट लेना हो तो हम यहाँ से ले सकते हैं। वैसे ही वॉल्यूम एडजस्ट वगैरह कर सकते हैं या फिर इस विंडो को हम फ्री कर सकते हैं।
ओके, और ये है फाइनली हमारा टाइमलाइन जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है। जो भी मीडिया फाइल हम एडिट करेंगे वो यहीं पे जो है रख करके एडिट करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वीडियो ट्रैक है, उसके साथ ही टेक्स्ट और ऑडियो का अलग ट्रैक है। तो जो भी you know cut करना हो, किसके बाद किस वीडियो को रखना है, किसके ऊपर किसके नीचे किस वीडियो को, ऑडियो को, फोटो को रखना है, तो वो सारी चीज़ें हम यहीं पे करेंगे। तो चलिए यहाँ पे सबसे पहला काम हम लोग कर लेते हैं, इंपोर्ट कर लेते हैं मीडिया फाइल को। आपके पास यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन हैं, आप सिंपली इसके ऊपर क्लिक करके आप जो है डायरेक्टली you know browse कर सकते हैं, या फिर आप जो है यहाँ से इंपोर्ट में जा सकते हैं, इंपोर्ट मीडिया फाइल्स फोल्डर, या फिर कैमरा या फ़ोन से जो है आप इंपोर्ट कर सकते हैं। आप फेसबुक, इंस्टाग्राम से भी इंपोर्ट कर सकते हैं। आपके पास यहाँ पे एक जो है रिकॉर्ड करने का भी ऑप्शन है, आप जो है वेब कैम से डायरेक्टली रिकॉर्ड कर सकते हैं और वो इंपोर्ट हो जाएगा। उसके साथ ही आप जो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं या फिर वॉइस ओवर भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पे फाइल को इंपोर्ट कर लेता हूँ, या फिर आप सिंपली जो है ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास कुछ फाइल्स हैं जिनके ऊपर आज हम लोग एडिटिंग करने वाले हैं। तो चलिए इसे ओपन कर लेते हैं और ये हमारी सारी मीडिया फाइल जो है वो यहाँ पे इंपोर्ट हो गई। हम इसे चाहे तो प्ले करके भी देख सकते हैं।
दोस्तों एक वक्त था जब दोस्तों एक वक्त था जब हम कैंडल चरहा
ओके, तो ये हमारी वीडियोस हैं और फोटोज़ हैं, इसमें म्यूज़िक और ऑडियो वगैरह भी है। तो यहाँ पे अब आपको क्या करना है, इसे आपको टाइमलाइन में ये जो एरिया है इसमें ऐड करना है। दो तरीके से आप कर सकते हैं, आप सिंपली जो है you know drag and drop कर सकते हैं, या फिर आप ऐड के ऊपर क्लिक कीजिएगा, ऑटोमेटिकली ये प्रोजेक्ट जो है you know आपके प्रोजेक्ट में जो है वो ऐड हो जाएगा, टाइमलाइन में जो है वो ऐड हो जाएगा। आप यहाँ से टाइमलाइन को थोड़ा सा स्ट्रेच भी कर सकते हैं। आप देख रहे हैं कि यहाँ पे डबल एरो आ रहा है, डबल साइड, तो आप यहाँ पे क्लिक करके अगर स्ट्रेच करेंगे तो स्ट्रेच हो जाएगा, या फिर यहाँ से आप जो है जूम इन जूम आउट भी कर सकते हैं, या फिर इसको जो भी आपका फुटेज है उसको फुल टाइमलाइन में भी डाल सकते हैं। तो इस तरीके से आपको जो है इंपोर्ट करना है। आप मल्टीपल फाइल्स भी डाल सकते हैं, जैसे कि ये वीडियो है, इसके ऊपर हमें जो है इमेजेस डालनी हो तो हम जो है सिंपली ड्रैग करके डाल देंगे और ये इमेज यहाँ पे हमारा ऐड हो गया। इसको हम जो है रीसाइज कर सकते हैं, एडजस्ट कर सकते हैं और जहाँ पे भी हमें डालना हो वहाँ पे हम डाल सकते हैं। तो हम जब भी वीडियो, कोई भी वीडियो अगर हम लोग डालते हैं या एडिट करने की ज़रूरत पड़ती है तो सबसे पहली चीज़ क्या होती है कि उसके स्टार्टिंग में और एंड में कुछ अनवांटेड पार्ट्स होते हैं, या फिर बीच में भी अनवांटेड पार्ट्स होते हैं, हम लोग एक्स्ट्रा टेक लेते हैं या फिर कुछ गलती हो जाती है, तो उसे हमें सबसे पहले जो है वो रिमूव करना होता है। तो अगर आप इस वीडियो को देखें ध्यान से,
दोस्तों एक वक्त था जब दोस्तों एक वक्त।
यहाँ पे हमने टेक लिया है, मतलब स्टार्टिंग में जो है हमने एक बार बोला है, फिर उसको मैंने छोड़ दिया है, फिर से मैंने शुरू किया है, तो यहाँ पे उस पार्ट को हमें रिमूव करना है। यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखें इस वीडियो ट्रैक को, तो यहाँ पे ऊपर जो है हमारा थंबनेल दिख रहा है और नीचे जो है हमारा ये ऑडियो ग्राफ दिख रहा है, जो कि काफी कम है लेकिन फिर भी दिख रहा है यहाँ पे।
तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे हमारी जो है ऑडियो स्टार्ट हुई है, यहाँ से यहाँ तक ऑडियो स्टार्ट हुई है, उसके बाद लो है, फिर यहाँ से रेगुलर हमारी जो है वो ऑडियो आ रही है, मतलब ग्राफ रेगुलर ग्राफ है। मतलब ये है कि इस बीच में हमने कुछ नहीं बोला है। यहाँ से देखिए, यहाँ से यहाँ तक हमने कुछ नहीं बोला है क्योंकि यहाँ पे कोई भी ऑडियोग्राफ नहीं है और ऑडियोग्राफ की हेल्प से ही आप अपनी वीडियो को सही तरीके से कट कर सकते हैं, उसमें से अनवांटेड पार्ट को हटा सकते हैं।
था जब
मैं तो ये कहता हूँ कि आप वीडियो को बगैर देखे ही ऑडियो की हेल्प से जो है वो ट्रिम या फिर स्प्लिट कर सकते हैं, उसमें से अनवांटेड पार्ट को हटा सकते हैं। तो चलिए हटा लेते हैं इसको। यहाँ पे जो है मैं थोड़ा सा इसको जूम कर लेता हूँ और ये हमारा प्ले हेड है, ये जो लाइन है इसको हम लोग प्ले हेड बोलते हैं और इसे आप जहाँ पे रखेंगे वहीं पे एक्शन होगा, मतलब वहीं से प्ले होगा और कोई भी चीज़ अगर आप ऐड कर रहे हैं तो वहीं पे वो ऐड होगा। तो चलिए इस प्ले हेड को यहाँ पे रख लेते हैं और यहाँ से हमें यहाँ से यहाँ तक का जो एरिया है इसे हम लोगों को हटाना है। तो हमारे पास सबसे पहला ऑप्शन जो है वो ये है कि हम यहाँ पे यहाँ पे जैसे लाते हैं इसके साइड में, तो देखिए डबल एरो आ गया, इसके ऊपर हम लोग क्लिक करके रखें और उसके बाद जो है यहाँ तक ले आते हैं। अब ये हमारा हो गया, हमारा टेक वाला एरिया जो है वो खत्म हो गया।
दोस्तों एक वक्त था जब हम कैंडल
दूसरा ऑप्शन हमारे पास ये है कि प्ले हेड जो है वो हमारा यहाँ पे है, यहाँ पे हमारे पास जो है स्प्लिट का ऑप्शन आ रहा है। हमने स्प्लिट कर दिया और उसके बाद इस एरिया को सिलेक्ट किया और यहाँ से डिलीट कर दिया। मतलब आप डिलीट बटन प्रेस कर सकते हैं या फिर ऊपर भी आपको डिलीट का ऑप्शन मिल जाता है। तीसरा ऑप्शन ये है कि प्ले हेड को हम उसी जगह पे ले जाए और यहाँ पे स्प्लिट के ऊपर क्लिक करेंगे, फिर से हमारा स्प्लिट हो जाएगा। इसको सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद जो है डिलीट कर देंगे। चौथा ऑप्शन हमारे पास ये है कि हम जो है यहाँ पे अगर आप देंगे तो कंट्रोल बी अगर प्रेस करेंगे तो हमारा जो है ये स्प्लिट हो जाएगा। तो ये कुछ ऑप्शंस आपको स्प्लिट करने के मिल जाते हैं। तो चलिए इसको हम लोग डिलीट कर देते हैं, सॉरी अनवांटेड पार्ट को, पहले वाला जो पार्ट है उसको डिलीट कर देते हैं। अब हमारा जो ये वीडियो है ये बिल्कुल फ्रेश वीडियो है, तो ऑडियो की हेल्प से ही आप अपने वीडियोस को एडिट कर सकते हैं।
दोस्तों एक वक्त था जब हम कैंडल चूल्हा
स्टार्टिंग का तो मैंने हटा दिया, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे है
देख पाते थे और पढ़ पाते थे।
और पढ़ पाते थे, इसको हमें जो है ना हटाना है अपनी वीडियो से, ठीक है।
पाते थे।
तो यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे ये ग्राफ स्टार्ट हो रहा है और पढ़ पाते थे, यहाँ पे कंट्रोल बी हमने कर दिया, शॉर्टकट यूज़ कीजिए और यहाँ तक I think लग रहा है कि ये ख़त्म हो रहा है। कंट्रोल बी, ये हमारा पार्ट सेपरेट हो गया, इसको मैंने डिलीट बटन प्रेस करके डिलीट कर दिया। तो इस तरीके से आप जो है कहीं से भी अनवांटेड पार्ट्स को हटा सकते हैं। तो ये हमारा वीडियो हो गया फाइनली। और यहाँ पे आप देखें तो यहाँ पे हमने जो है बीच में कट किया है तो वो कट पता भी चल रहा है, जिसे हम ट्रांजिशन इफेक्ट से you know अच्छा कर सकते हैं।
लेकिन धीरे धीरे टेक्नोलॉजी अच्छे से देख पाते।
तो सबसे पहला काम था हमारा स्प्लिट का। अब यहाँ पे चलिए कुछ ऑप्शंस जो हमारे पास आ रहे हैं उनको हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे हमारे पास जो है अंडो और रीडो है, अगर हमने कुछ गलत कर दिया है तो उस चीज़ को हम यहाँ से फिक्स कर सकते हैं। उसके साथ ही यहाँ पे हमारे पास जो है एडिट का ऑप्शन है, जिसमें हम वीडियो को रोटेट कर सकते हैं, फ्लिप कर सकते हैं ना, रोटेट कर सकते हैं। तो अगर कोई ऐसी चीज़ है जिसको रोटेट करना हो तो रोटेट कर सकते हैं, फ्लिप कर सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि हम वीडियो लेते हैं या फिर फोटोज़ लेते हैं तो हमारा जो टेक्स्ट वगैरह होता है वो उल्टा दिख रहा होता है, मतलब वीडियो हमारी या फिर फोटो जो है हमारी फ्लिप हो गई होती है, तो उस चीज़ को हम यहाँ से फिक्स कर सकते हैं, आप हॉरिजॉन्टल या फिर वर्टिकल फ्लिप जो है वो कर सकते हैं। उसके साथ ही यहाँ पे जो है कॉन्ट्रास्ट, सैचुरेशन, ब्राइटनेस वगैरह भी जो है आप कंट्रोल कर सकते हैं। तो काफ़ी सारे कस्टमाइजेशन के आपके पास जो है ऑप्शंस हैं यहाँ पे, आप ब्राइटनेस वगैरह घटा बढ़ा सकते हैं और काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। उसके साथ ही यहाँ पे ऑटो इन्हेंस है, अगर आप ऑटो इन्हेंस करना चाहते हैं ऑटो इन्हेंस कर सकते हैं। वीडियो की स्पीड घटानी बढ़ानी हो तो वो चीज़ भी आप यहीं से कर सकते हैं। जैसे कि मैं फॉर एग्जांपल इसको घटा देता हूँ तो ये देखिए काफ़ी हमारा बढ़ गया और इसको मैं बढ़ा देता हूँ। अब अगर मैं इसको प्ले करता हूँ तो आप देखें, ठीक है, तो इस तरीके से आप जो है यहाँ पे घटा बढ़ा सकते हैं, ड्यूरेशन देख सकते हैं।
लेकिन धीरे धीरे।
अगर आपको इसे रिवर्स करना हो तो आप रिवर्स भी कर सकते हैं, सिंपली आप यहाँ पे इसे मार्क कर दीजिए। तो ये थी वीडियो के ऑप्शन। उसके साथ ही यहाँ पे ऑडियो के ऑप्शंस भी हैं। वॉल्यूम को घटाना बढ़ाना हो वॉल्यूम को घटा बढ़ा सकते हैं, फेड इन फेड आउट करना हो, मतलब स्टार्टिंग में जो हमारा जो कोई भी अगर आ, हम लोग म्यूजिक डालते हैं एकदम बिल्कुल से आ, बहुत हाई साउंड अगर आ जाता है तो वो अच्छा नहीं लगता है, तो हम फेड इन फेड आउट कर सकते हैं। पिच वगैरह है, उसके साथ ही बैकग्राउंड नॉइस वगैरह जो है वो हम रिमूव कर सकते हैं, कितना हमें रिमूव करना है वो चीज़ें हम यहाँ से कर सकते हैं। और भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं जिसे आप देख सकते हो। तो मैं फिलहाल इसे रीसेट कर देता हूँ और जैसे हमारी पहले वीडियो थी वही हम कर देते हैं। ओके, अब नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाता है स्प्लिट का, जो कि हम लोगों ने देख लिया। कहीं से भी हमें कट करना हो, अनवांटेड पार्ट को हटाना हो तो हम लोग स्प्लिट का यूज़ करेंगे। डिलीट का आपको पता ही है, डिलीट बटन प्रेस कीजिए और जो भी आपने सेलेक्ट किया हुआ, जो भी सिलेक्ट किया हुआ है वो आपका डिलीट हो जाएगा। यहाँ पे एक ऑप्शन है क्रॉप एंड जूम। अगर आप अपनी वीडियो को क्रॉप करना चाहते हैं तो ये आपका फाइनल आउटपुट होगा और यहाँ पे आप जो है एडजस्ट कर लीजिए। वैसे ही पैन एंड जूम है, तो जो भी आपको यूज़ करना हो वो कर सकते हैं। एस्पेक्ट रेशियो मेंटेन कर सकते हैं या फिर मैनुअली बिल्कुल फ्री साइज आप जो है क्रॉप कर सकते हैं, या फिर आप एस्पेक्ट रेशियो मेंटेन करके जो है वो क्रॉप कर सकते हैं। फिलहाल कैंसिल कर देते हैं। Okay, and then next option आपको यहाँ पे मिल जाता है फ्रीज फ्रेम। अगर आप जो है इस वीडियो को पूरी तरह से फ्रीज करना चाहते हैं, है ना, कहीं पे ऐसा होता है कि बिल्कुल फ्रीज काफ़ी <laughs> अच्छे एक्शन पे फ्रीज हो गया है, तो फ्रीज करना चाहते हैं तो फ्रीज कर सकते हैं। एंड then यहाँ पे जो है पावर टूल है, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग नहीं है। और उसके साथ ही यहाँ पे जो है आपको एडवांस कलर करेक्शन के जो है ऑप्शन मिल जाते हैं। अगर आपको अपने वीडियो का टेम्परेचर वगैरह घटाना बढ़ाना हो, जो भी जो भी कलर टेम्परेचर, जो भी कलर करेक्शन करनी हो, वो सारी चीज़ें आप यहाँ से कर सकते हैं। तो आप ग्राफ भी देख सकते हैं, जैसे कि कलर टेम्परेचर में आपको थोड़ा सा कूल टाइप इफेक्ट दिखाना हो या फिर वार्म टाइप इफेक्ट दिखाना हो तो वो चीज़ भी आप यहाँ से कर सकते हैं। टिंट है, काफ़ी सारे ऑप्शंस यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। और सिंपली आपको क्या करना होता है, स्लाइड करना होता है, ब्राइटनेस घटाना बढ़ाना हो, एक्सपोजर है, कॉन्ट्रास्ट है, सारी की सारी चीज़ें आप यहाँ से कर सकते हैं। आप जो है अपना खुद का प्रीसेट भी बना सकते हैं और उसे आप दूसरे वीडियोस पे डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। तो कलर करेक्शन का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है।
तो ये कुछ ऑप्शंस थे जो कि आपको मिलते हैं। अब चलिए फाइनली वीडियो एडिटिंग की तरफ बढ़ते हैं और क्या-क्या चीज़ें हमें जो है वो मिलती है वो चीज़ हम देख लेते हैं। तो सबसे पहली चीज़ है म्यूज़िक। यहाँ पे अगर किसी भी तरह का म्यूज़िक हमें अपने वीडियो में ऐड करना हो, बैकग्राउंड म्यूज़िक, तो वो चीज़ हम यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। ये इसकी लाइब्रेरी है जिसमें काफ़ी सारे ऑडियो आपको फ्री में मिल जाएंगे, कॉपीराइट फ्री। यहाँ पे डाउनलोड का साइन है, मतलब इसे आपको डाउनलोड करना पड़ेगा और इसके लिए आपको जो है इंटरनेट कनेक्शन की ज़रूरत होगी, तभी आप इसे डाउनलोड कर पाएंगे। और कुछ जो है ऑलरेडी डाउनलोडेड होंगे, या फिर आप सिंपली अपना भी जो है मीडिया फाइल, अपना भी म्यूज़िक जो है उसे डाल सकते हैं। तो चलिए इसको हम लोग जो है ऐड कर लेते हैं अपने ऑडियो में। ओके, यहाँ पे देख सकते हैं ऑडियो ट्रैक में ऐड हो गया और ये हमारा वीडियो के साथ प्ले होगा।
दोस्तों, एक वक्त था जब हम कैंडल,
लेकिन मैं देख पा रहा हूँ कि यहाँ पे जो इसका जो वॉल्यूम है वो बहुत ज़्यादा हाई है, तो इसके ऊपर अगर हम लोग डबल क्लिक करते हैं तो यहाँ पे हम लोग आ जाएंगे एडिट में और इसके वॉल्यूम को थोड़ा सा मैं कम कर देता हूँ ताकि हमारी आवाज़ बैकग्राउंड से थोड़ा सा म्यूजिक आए लेकिन हमारी आवाज़ जो है वो क्लियर रहे। ओके, तो अब अगर आप देखें,
चिराग, लालटेन की रोशनी में भी अच्छे से देख पाते थे, लेकिन धीरे।
ओके, तो यहाँ पे हमारा जो है ये म्यूजिक ऐड हो गया। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे है टेक्स्ट क्रेडिट्स। तो टेक्स्ट में आपको जो है जिस तरह का भी टेक्स्ट इफेक्ट डालना हो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। काफ़ी सारे अच्छे अच्छे टेक्स्ट इफेक्ट यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। कुछ जो है ऑलरेडी डाउनलोड किए हुए होंगे, कुछ जो है आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। तो काफ़ी सारे ऑप्शंस यहाँ पे आपको मिल जाते हैं, टेक्स्ट के इफेक्ट जो है वो मिल जाते हैं, लोअर थर्ड वगैरह हो, जैसे कि यहाँ पे देखो एंड क्रेडिट है, you know video जब हमारी जो मूवी वगैरह ख़त्म होती है तो उसमें जो इस तरह के इफेक्ट्स आते रहते हैं, you know slide करता हुआ, तो वो चीज़ आप डाल सकते हैं। सबटाइटल के ऑप्शंस यहाँ पे आपको हैं, you know इस तरह का सबटाइटल टेक्स्ट डालना हो या फिर लोअर थर्ड डालना हो तो लोअर थर्ड भी इसमें आपको काफ़ी अच्छे अच्छे लोअर थर्ड मिल जाएंगे। डाउनलोड नहीं है, डाउनलोड करना पड़ेगा आपको। तो काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग लोअर थर्ड है जो कि अगर आप आफ्टर इफेक्ट या फिर प्रीमियर प्रो वगैरह में करते हैं तो काफ़ी मेहनत आपको करनी पड़ेगी, लेकिन ये सारी चीज़ें आपको जो है Filmora में बनी बनाई मिल जाती है। तो आप इनमें से किसी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए मैं कोई एक यूज़ कर लेता हूँ इसमें से अपने मेन टाइटल के लिए। फॉर एग्जांपल ये है, ओके, इसको मैं अपने main you know channel intro जो होता है उसके लिए, तो मैं यहाँ पे ड्रैग करके इसको स्टार्टिंग में ऐड कर देता हूँ। ओके, म्यूजिक को मैं स्लाइड करके इसके बाद से डाल देता हूँ। अब ये हमारा स्टार्टिंग में देखें आप तो मैंने इंट्रो ऐड कर दिया है, चैनल इंट्रो। पर यहाँ पे मुझे लगता है कि साउंड इफेक्ट की कमी है, तो मेरे पास एक साउंड इफेक्ट है, उसको चलिए हम लोग ऐड कर देते हैं। मीडिया लाइब्रेरी में इंट्रो म्यूजिक है मेरे पास यहाँ पे एक छोटा सा। ओके, अब अगर हम इसे प्ले करते हैं ओके, तो काफ़ी अच्छा इफेक्ट हो गया। अब यहाँ पे अगर आप देखें तो ये हमारा जो है बैकग्राउंड एनिमेशन है और उसके बाद यहाँ पे जो है टेक्स्ट ट्रैक में हमारा ये टेक्स्ट है जिसमें हमें एडिटिंग करनी है। तो डबल क्लिक कीजिए, आपके पास जो है एडिटिंग के ऑप्शंस आ जाएंगे। तो मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ billi4you और यहाँ पे यहाँ से प्रीव्यू विंडो में हम इसे एडजस्ट कर लेते हैं और सेंटर में डाल देते हैं। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास जो है सब टाइटल है, सब हेडिंग है, जिसमें मैं डाल देता हूँ www.billi4you.com। Okay, और इसको भी मैं यहाँ पे सेंटर कर लेता हूँ, ठीक है। ओके, अब यहाँ पे हमारा जो है इंट्रो रेडी है।
दोस्तों एक वक्त था
आप यहाँ पे खुद का इंट्रो भी डाल सकते हैं, जैसे कि मेरे पास यहाँ पे ये है billi4you, जिसे मैं यहाँ पे सिंपली ड्रैग करके स्टार्टिंग में डाल सकता हूँ। तो ये हमारा इंट्रो हो गया और उसके बाद यहाँ पे हमारी जो मेन वीडियो थी वो स्टार्ट हो गई।
दोस्तों एक वक्त था जब हम कैंडल, चिराग
ऑडियो का वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा है, हमने जो ऑडियो ऐड किया था उसका वॉल्यूम, तो हम इसको थोड़ा सा और कम कर देते हैं। ओके, तो यहाँ पे आप डायरेक्टली जो है जो भी आपको डालना हो, जिसके बाद जिसको डालना हो वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे जो इसका जो इसके ज़रिए जो मैंने टाइटल बनाया वो मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा।
दोस्तों
अब यहाँ पे हमारे पास जो है ट्रांजिशन इफेक्ट है। टेक्स्ट हमने देख लिया, लोअर थर्ड वगैरह डालना हो, जैसे कि यहाँ पे अगर हम लोअर थर्ड डालते हैं, एक लोअर थर्ड चूज कर लेते हैं फॉर एग्जाम्पल ये कि मैं यहाँ पे इसमें डाल देता हूँ तौसीफ़ खालिद, कि मेरा नाम जो है वो है तौसीफ़ खालिद। इसको भी हम यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं और कुछ एडवांस ऑप्शंस भी यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। साइज़ है, उसके बाद जो है फॉर्मेट्स वगैरह है, कलर वगैरह है, तो वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे डाल दिया, यहाँ पे इंट्रो मेरा ख़त्म होगा और उसके बाद ये जो है हमारा लोअर थर्ड आ जाता है।
दोस्तों एक वक्त था जब हम कैंडल, चिराग, लालटेन की रोशनी में भी अच्छे से देख पाते थे,
तो ये सारे इफेक्ट जो है यहाँ पे आपको मिल जाएंगे और भी जो भी टेक्स्ट आपको यूज़ करना हो, जहाँ पे भी यूज़ करना हो आप कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको आ जाता है यहाँ पे ट्रांजिशन इफेक्ट। अगर आप यहाँ पे देखें,
अच्छे से देख पाते थे, लेकिन
देख पाते थे और पढ़ पाते थे। तो यहाँ पे हमारे पास जो है, यहाँ पे इसको थोड़ा सा मैं कम कर देता हूँ। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो ये क्लियरली पता चल रहा है कि यहाँ पे वीडियो जो है वो कट हुई है।
पाते थे, लेकिन
तो यहाँ पे हम जो है ट्रांजिशन इफेक्ट का यूज करेंगे दो वीडियोस के बीच में, मतलब एक वीडियो जैसे खत्म हुई, दूसरा वीडियो जैसे स्टार्ट हुआ, तो अब वो you know normal सा इफेक्ट होगा कि एक कट हुआ दूसरा आ गया, तो वो अच्छा नहीं लगता है। लेकिन अगर आप ट्रांजिशन इफेक्ट का यूज करते हैं तो काफ़ी अच्छा लगेगा, ठीक है। तो फॉर एग्जाम्पल मैं ये इफेक्ट अप्लाई करना चाहता हूँ इस पर और इसको, इसके साइज़ को थोड़ा सा कम कर लेते हैं। यहाँ पे इसको मैंने इतना छोटा कर लिया। अब यहाँ पे अगर मैं प्ले करता हूँ तो देखिए किस तरह का इफेक्ट होगा,
देख पाते थे, लेकिन धीरे
है ना। ज़्यादा इफेक्ट पता नहीं चल रहा क्योंकि ये मैं कोई दूसरा ले लेता हूँ, फॉर एग्जांपल ये। अब देखें आप,
देख पाते थे, लेकिन धीरे
ठीक है, तो ये इफेक्ट जो है वो काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो ये मैंने ट्रांजिशन इफेक्ट यूज़ किया।
अच्छे से देख पाते थे।
आप कोई भी दूसरा यूज़ कर सकते हैं, आप किसी भी वीडियो के बीच में, जैसे यहाँ पे इंट्रो इंट्रो खत्म हो रहा है और उसके बाद जो हमारी वीडियो है वो डायरेक्टली स्टार्ट हो रही है, तो इस बीच में भी हम यूज़ कर सकते हैं।
दोस्तों दोस्तों
तो चलिए इसको यूज़ कर लेते हैं, थोड़ा सा इसका ड्यूरेशन जो है वो हम लोग कम कर लेते हैं और उसके बाद देखते हैं। ये देखिए,
दोस्तों एक वक्त था जब हम क्या
है ना, तो ट्रांजिशन इफेक्ट में हमें ये चीज़ें मिल जाती हैं। और उसके बाद है फिल्टर्स। फिल्टर्स आप सभी जानते होंगे, आप Instagram, Facebook वगैरह पे फिल्टर्स यूज़ करते हैं, तो वही फिल्टर है। यहाँ पे काफ़ी सारे फिल्टर्स आपको मिल जाएंगे। आप जो है प्रीमियम ख़रीद भी सकते हैं यहाँ पे, लेकिन इसकी लाइब्रेरी में से भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो काफ़ी सारी चीज़ें आप प्रीव्यू करके देख सकते हैं, है ना। कुछ में कुछ इफेक्ट होगा, है ना, कुछ में एनिमेशंस होंगे, जैसे स्टार्टिंग में हम लोग देखते हैं तो कुछ कलर्स वगैरह होंगे, जैसे ये है, इस तरह के फिल्टर्स आप अप्लाई कर सकते हैं, या फिर नॉर्मली आप, तो काफ़ी सारे फिल्टर्स जो है इसमें आपको मिल जाएंगे पहले से ही, जिसे आप अप्लाई करना चाहते हैं अपनी वीडियोस में तो अप्लाई कर सकते हैं आप। जैसे कि ये टीवी इफेक्ट है, है ना, सिग्नल वीक होता है, तो अगर हमें कहीं पे अपनी वीडियोस में ये इफेक्ट डालना हो और उसके साथ ही अगर हम टीवी का साउंड डाल दें तो काफ़ी अच्छा वो दिखने लगेगा। तो इस तरह का इफेक्ट जो है आप डाल सकते हैं अपनी वीडियोस में कहीं पे भी। तो चलिए मैं इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर लेता हूँ। फॉर एग्जांपल मुझे इतनी ही दूर में इसे डालना है, तो हम देख सक तो आप देख सकते हैं कि इसके साइज़ को आप किस तरीके से रीसाइज कर सकते हैं। अब अगर आप यहाँ पे देखें तो यहाँ पे हमारा जो है ट्रांजिशन इफेक्ट भी है और फिल्टर्स भी हमने डाल दिया
अच्छे से देख पाते थे, लेकिन धीरे धीरे टेक्नोलॉजी
है ना। तो यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि थोड़ा सा जो सिग्नल है वो वीक हो गया है। तो इस तरीके से आप जो है फिल्टर्स डाल सकते हैं। काफ़ी सारे फिल्टर्स जो है वो आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे कैटेगरी के अकॉर्डिंग भी है, तो जो भी फिल्टर्स आपको अच्छा लगे वो फिल्टर्स आप यहाँ पे डाल सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन हमारे पास है ओवरलेज का। ये भी बिल्कुल उसी तरीके से है। यहाँ पे कुछ फ्रेम टाइप या उसके ऊपर वीडियोस के ऊपर जो है वो चीज़ें अप्लाई हो जाएंगी। कैटेगरीज के अकॉर्डिंग भी आप यहाँ पे देख सकते हैं और उसके साथ ही जो है इनमें से आपको जिसे भी चूज करना हो वो चीज़ें आप कर सकते हैं। जैसे कि ये है, ये इफेक्ट मुझे अप्लाई करना है अपनी वीडियो में यहाँ पे, यहाँ पे। अब देखिए आप,
हमें टंगस्टन बल्ब से एलईडी बल्ब तक पहुंचा,
है ना, या फिर ये
आंखों को कमजोर कर दिया। मतलब अब हम जो है नॉर्मली लालटेन या फिर
लेंस फ्लेयर, तो काफ़ी सारे आपको जो है ओवरलेज मिल जाते हैं, जैसे कि ये है।
पढ़ नहीं सकते। हम टेक्नोलॉजी से भाग तो नहीं सकते,
तो इनमें से अगर आपको कोई सुटेबल लगता है अपने वीडियोस के हिसाब से तो आप जो है डाल सकते हैं। चलिए मैं इसे डिलीट कर देता हूँ।
नेक्स्ट ऑप्शन है एलिमेंट का। इस तरह का पॉपअप अगर आप अपनी वीडियोस में डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं और ये काफ़ी अच्छा है। कहीं पे हमें जो है लाइक एंड शेयर शो करना होता है या फिर कुछ और शो करना होता है, इस तरह के इमोजीज, इमोशंस वगैरह जो हैं आपको लगाने हो तो आप लगा सकते हैं, है ना। डाउनलोड करना पड़ेगा पहले क्योंकि ये डाउनलोडेड नहीं है। तो काफ़ी सारे जो है एलिमेंट्स आपको मिल जाएंगे। जैसे कि देखिए ये हमारे पास पैक है जो कि प्रीमियम पैक है, इस तरह का आप भी ख़रीद सकते हैं। तो ये देखिए कुछ इस तरह का इफेक्ट डालना हो आपको अपनी वीडियोस में, है ना, तो सिंपली आप ड्रैग करके, सिंपली आपको क्या करना होता है, ड्रैग एंड ड्रॉप करना होता है, है ना।
हम टेक्नोलॉजी से भाग
जैसे कि यहाँ पे एक्सप्लोजन वगैरह दिखाना हो, ये देखिए यहाँ पे हमारे पास जो है काफ़ी सारे इफेक्ट हैं, लाइटनिंग वगैरह दिखानी हो,
तो ये है स्मार्ट,
है ना, देखिए ये एक्सप्लोजन है।
मतलब अब हम जो है नॉर्मली लालटेन या पढ़ नहीं सकते। हम टेक्नोलॉजी से भाग तो नहीं सकते, लेकिन कुछ एहतियात, कुछ सावधानी जरूर।
इस तरह का इफेक्ट अगर आप आफ्टर इफेक्ट वगैरह में क्रिएट करते हैं तो काफ़ी मेहनत आपको करनी पड़ेगी, लेकिन ये सारी चीज़ें जो है आपको जो है Filmora में मिल जाती है डायरेक्टली ऑन स्क्रीन और आपको जो है सिंपली ड्रैग एंड ड्रॉप करना होता है। तो अगर आपको किसी भी तरह का फिल्टर अप्लाई करना हो, एलिमेंट अप्लाई करना हो, ओवरले अप्लाई करना हो, तो सिंपली आप जो है उसके ऊपर क्लिक कीजिए और उसे ड्रैग एंड ड्रॉप करके अपने टाइमलाइन में अपनी वीडियोस के ऊपर डाल दीजिए। तो ये था हमारा एलिमेंट। अब यहाँ पे जो है स्प्लिट स्क्रीन है, ये काफी इंटरेस्टिंग है। आपने टीवी वगैरह में देखा होगा कि एक साथ जो है काफी सारे लोग जो है वो फ्रेम में होते हैं, तो आप जो है वो इफेक्ट यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे इस एलिमेंट को यहाँ पे ले आता हूँ। ओके, तो ये है हमारा स्प्लिट स्क्रीन। यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे हमारे पास जो है चार ड्रॉप जोन है, इसमें हमें अपने वीडियो को ड्रॉप करना है। तो फ्रेम वन में हमने ड्रॉप कर दिया इस फुटेज को, और फ्रेम थ्री में हमने इस फुटेज को डाल दिया, नहीं इस फुटेज को डालते हैं फ्रेम थ्री में, और उसके बाद जो है इसको हम लोग डालते हैं फ्रेम फोर में, और ओके इसको डालते हैं हम लोग फ्रेम टू में। अब यहाँ पे अगर इस वीडियो को मैं प्ले करूं,
दोस्तों एक वक्त था जब दोस्तों एक वक्त था जब हम कैंडल, चिराग,
ठीक है, तो ये हमारा काफ़ी इंटरेस्टिंग सा हो गया है। इसको हम लोग जो है यहाँ से घटा बढ़ा भी सकते हैं ड्यूरेशन अपने अकॉर्डिंग। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग है ये स्प्लिट स्क्रीन, अगर आप जो है एक साथ मल्टीपल चीज़ें मल्टीपल फ्रेम में जो है वो दिखाना चाहते हैं तो।
दोस्तों एक वक्त था जब दोस्तों एक वक्त था जब हम कैंडल, चिराग, लालटेन की रोशनी में भी अच्छे से देख पाते थे।
और बढ़
ठीक है, तो ये था हमारा स्प्लिट स्क्रीन। ओके, नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास जो है एक्सपोर्ट का ऑप्शन है। अगर हमारी वीडियो जो है फाइनली रेडी हो जाए तो हम एक्सपोर्ट करेंगे। उससे पहले कुछ चीज़ें और यहाँ पे देख लेते हैं। हम यहाँ पे जो है मल्टीपल ऑडियो ट्रैक्स डाल सकते हैं। आप जो है देख सकते हैं यहाँ पे अगर आपको एक्स्ट्रा ऑडियो डालना हो तो। अब यहाँ पे अगर हमें एक्स्ट्रा इमेजेस वगैरह डालने हो, जैसे कि ये हमारी वीडियो है यहाँ पे, है ना, इस पे हमें जो है अलग से वीडियो डालने हो या फिर हमें जो है अपना वाटरमार्क डालना हो तो हम उसको कैसे डालेंगे। ये हमारा टेक्स्ट है यहाँ पे, है ना, इसको हम लोग रिसाइज कर लेते हैं और इसको हम लोग डाल देते हैं साइड में। टेक्स्ट का कलर ज़्यादा अच्छा नहीं दिख रहा है, लेकिन फिर भी हम यहाँ पे अगर डालना चाहें तो डाल सकते हैं। उसके साथ ही अगर कहीं पे हमें जो है मल्टीपल वीडियो शो करनी हो, यहाँ पे फॉर एग्जांपल इस फुटेज को हम लोग डालते हैं यहाँ,
कुछ
ये हमारा ऊपर आ गया, इसको हम लोग थोड़ा सा रिसाइज कर लेते हैं और कॉर्नर में डाल देते हैं। ओके, कुछ शो करनी हो आपको कुछ वीडियोस वगैरह,
सावधानी ज़रूर बरत सकते हैं।
आप जो है दूसरी वीडियोस भी डाल सकते हैं। आप वीडियो की जगह इमेजेस डाल सकते हैं, जो भी आपको डालना हो, जहाँ पे भी डालना हो आप उसे जो है रिसाइज करके डाल सकते हैं। तो अब अगर आप यहाँ पे देखें,
कुछ एहतियात, कुछ सावधानी ज़रूर बरत सकते हैं। तो ये है स्मार्ट
ठीक है, तो इस तरीके से आप जो है एक्स्ट्रा एलिमेंट्स वीडियो के ऊपर डाल सकते हैं। एक चीज़ मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा, चलिए चलते हैं लास्ट में, और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि हम लोग जैसे यूट्यूबर हैं या फिर कोई भी प्रोजेक्ट हम लोग क्रिएट कर रहे हैं तो उसमें हम लोग क्या करते हैं कि वीडियोस अलग रिकॉर्ड करते हैं, साउंड को अच्छी क्वालिटी के लिए अलग से रिकॉर्ड करते हैं, तो उसको हम लोग मर्ज कैसे करेंगे। जैसे कि मेरा यहाँ पे ये है मेन कंटेंट, है ना, और फॉर एग्जांपल इसकी ऑडियो मुझे नहीं रखनी है, मैंने अलग से यहाँ पे म्यूज़िक जो है मैं उसे हटा देता हूँ, और यहाँ पे जो ये ऑडियो है इसको हमें रिमूव करके अलग से जो हमने रिकॉर्ड किया है उसको हमें इसमें डालना है।
भेजा गया।
तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हमारी जो मेन ऑडियो फाइल है उसको हम लोग जो है ऑडियो ट्रैक पे ला करके रख देंगे। ओके, हमने ऑडियो ट्रैक पे डाल दिया। अब यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले तो हमें इसके साउंड वेव को मैच करना है। यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे साउंड वेव जो है हाई लेवल पे है, वैसे ही यहाँ पे है। हो सकता है ये ऐसे हो कुछ, तो हम जो है सबसे पहले क्या करेंगे, पैटर्न देखेंगे, वेव फॉर्म का पैटर्न देखेंगे और उसके बाद पैटर्न के हिसाब से मैच करेंगे। तो जैसे देखिए यहाँ पे हमारा हाईएस्ट लेवल पे है ऑडियो वेव और यहाँ पे है हमारा हाईएस्ट लेवल पे। अगर हम लोग यहाँ पे प्ले करेंगे अभी तो साउंड मैच नहीं करेगा।
काफ़ी सारा फीचर्स लैब में आपको मिल जाता
है ना। तो काफ़ी सारा जो है यहाँ पे जो है खिचपिच हो रहा है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, वेव को मैच करेंगे। ओके, तो अब यहाँ पे हमारा मैच हो गया है।
लैम्प है काफ़ी सारा फीचर्स
और उसके बाद जो हमारी मेन वीडियो है उसको क्या करना है, उसके ऊपर राइट क्लिक करना है और यहाँ से ऑडियो डिटैच का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करना है और ये ऑडियो जो है वो अलग हो गया और उसके बाद उसे हमें डिलीट कर देना है।
लैम्प में आपको मिल जाता है।
ओके, तो ये था कि किस तरीके से जो है ऑडियो और वीडियो को सिंक करते हैं। तो ये है हमारी फाइनल वीडियो जो कि आप देख सकते हैं प्ले करके, और यहाँ पे साउंड इफेक्ट हमने डाला था तो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। यहाँ पे हमने जो है ट्रांजिशन इफेक्ट डाला था और उसके बाद जो है टेक्स्ट डाला है हमने, लोअर थर्ड, उसके साथ ही इमेज को हमने जो है साइड में लोगों को हमने ये किया है।
दोस्तों एक वक्त था जब हम कैंडल
तो ये फॉर एग्जांपल ये इमेज हम चाहते हैं, ये चाहते हैं कि हम ये हमारी पूरी वीडियो में हो, तो हम जो है इसको बढ़ा सकते हैं अपने अकॉर्डिंग।
कैंडल चिराग लालटेन की रोशनी में भी अच्छे से देख पाते थे, लेकिन धीरे धीरे टेक्नोलॉजी ने हमें टंगस्टन बल्ब से एलईडी बल्ब।
तो हमने काफ़ी सारी चीज़ें जो है वो यहाँ पे अप्लाई की है। ओके, चलिए टाइमलाइन को हम लोग नीचे कर लेते हैं। यहाँ पे आप चाहें तो इसको फुल स्क्रीन कर सकते हैं, फुल स्क्रीन में करके जो है वो देख सकते हैं।
दोस्तों एक वक्त था
ओके, तो ये है हमारा फाइनल वीडियो। चलिए पहले चलते हैं यहाँ पे सेटिंग्स में और देख लेते हैं कुछ और सेटिंग्स। सेटिंग्स में जाते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि टेम्पोररी फोल्डर, कैप्चर फाइल्स, इनको आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे काफ़ी इंटरेस्टिंग ऑप्शन है जीपीयू का, इनेबल जीपीयू एक्सेलरेशन। अगर आपके लैपटॉप में जो है वो जीपीयू है तो आप उसे इनेबल कर सकते हैं, इससे आपका प्रीव्यू और रेंडर टाइम जो है वो काफ़ी कम हो जाएगा। ओके, और फाइनली जब आपकी वीडियो रेडी हो जाए तो आपको क्या करना है, एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आपके पास जो है फॉर्मेट और फाइल चूज करने के ऑप्शन आ जाएंगे। आप डायरेक्टली जो है फेसबुक, यूट्यूब वगैरह पे भी अपलोड कर सकते हैं, या फिर यहाँ से फॉर्मेट चूज करके फॉर एग्जांपल एम पी फोर में मैं यहाँ पे जो है अपने वीडियो को प्रोड्यूस करना चाहता हूँ, तो यहाँ पे वीडियो का टाइटल है, लोकेशन क्या है, कहाँ पे सेव करना चाहते हैं, और उसके बाद क्वालिटी और ये साइज जो है इस वीडियो का क्या होगा, ड्यूरेशन क्या है इस वीडियो का, वो चीज़ यहाँ पे शो कर रहा है। और उसके बाद फाइनली एक्सपोर्ट कर देना है हमें। अब यहाँ पे आपकी कंप्यूटर और आपकी वीडियो फाइल प्लस वीडियो पे आपने कितना वर्क किया है उसके ऊपर डिपेंड करता है कि वीडियो फाइनली जो है वो कितने देर में कन्वर्ट होगा। ओके दोस्तों, तो फाइनली हमारी वीडियो जो है वो रेंडर हो गई है और हम इसे जो है प्रीव्यू करके यहाँ से देख सकते हैं। तो ये है हमारी फाइनली वीडियो, क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे हमने जो है अपना लोगो डाला था और ये transition effect plus lower third वगैरह।
दोस्तों एक वक्त था जब हम कैंडल चिराग लालटेन की रोशनी में भी अच्छे से देख पाते थे।
लेकिन धीरे धीरे टेक्नोलॉजी ने हमें टंगस्टन बल्ब से एल।
और यहाँ पे सिग्नल थोड़ा सा वीक हुआ। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग है यहाँ पे एडिट करना, काफ़ी सारी चीज़ें जो है आपको बिल्कुल वन क्लिक पे मिल जाती हैं। तो ये था कि Filmora में वीडियो एडिटिंग आप कैसे कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों के लिए वीडियो हेल्पफुल होगा, आप लोगों को पसंद आया होगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। ऐसे ही और भी इंटरेस्टिंग वीडियो अपडेट्स के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप चैनल के ऊपर विजिट कीजिए, आपको बहुत सारी इंटरेस्टिंग वीडियोस मिल जाएंगे। खैर चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।